आप सबका स्वागत है आपके अपने YouTube channel the concept a path for success में। इस video lecture में हम शुरू कर रहे हैं fast revision series HP allied exam 2024 के लिए। ये video lecture बेसिकली आपके टॉपिक्स को कवर करेगा Indian Geography के। लेक्चर वाइज हम इस सीरीज़ को शुरू कर रहे हैं और एग्ज़ाम तक इस सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे। फर्स्ट लेक्चर है हमारे पास इंडिया की इंट्रोडक्शन के बारे में। शुरू करते हैं important and interesting MCQ lecture. पहला प्रश्न है आपके पास, भारत की क्या लोकेशन है एशियन महाद्वीप में? A option northern Asia, B option southern Asia, C option eastern Asia, D option western Asia. तो इंडिया लोकेटेड है एशियन कॉन्टिनेंट में, southern Asian side. B is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, भारत का रैंक क्या है विश्व में एरिया के अनुसार? तो इसका सही आंसर है seventh rank. All over the world India का रैंक एरिया में सेवेंथ प्लेस पे है। D is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, भारत का रैंक पूरे विश्व में क्या है जनसंख्या के आधार पर? तो इसका सही आंसर है फर्स्ट। 2023 में ही इंडिया ने चाइना को ओवरटेक करके फर्स्ट रैंक को हासिल किया। A is the second correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, लैटिट्यूडनल और लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट जो है भारत का वो रफली कितने डिग्री है? A option 20 degree, B option 25 degree, C option 30 degree, D option 35 degree. तो लैटिट्यूडनल और लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट है भारत का रफली 30 degree. C is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, एक्चुअल डिस्टेंस कितना है भारत का नॉर्थ एंड से लेके साउथ एंड तक किलोमीटर्स में? ए ऑप्शन 3214 किलोमीटर, बी ऑप्शन 2933 kilometre, C option 2866 kilometre, D option 2743 kilometre. तो नॉर्थ से लेके साउथ एक्सटेंड तक इंडिया जो है इसकी लेंथ है 3214 kilometre. A is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, भारत का एक्चुअल डिस्टेंस कितना है ईस्टर्न साइड से वेस्टर्न साइड तक किलोमीटर्स में? ए ऑप्शन 3214 किलोमीटर, बी ऑप्शन 2933 kilometre, C option 2866 kilometre, D option 2743 kilometre. तो इंडिया का ईस्ट से लेके वेस्ट तक जो डिस्टेंस है वो है 2933 kilometre. B is the correct answer.
अगला प्रश्न है आपके पास, इंडिया का टेरिटोरियल लिमिट क्या है सी तक, यानी समुद्र तक कितना एरिया जो है इंडियन टेरिटरी में आता है, और ये बताना है नॉटिकल माइल में। A option 10 nautical miles, B option 12 nautical miles, C option 15 nautical miles, D option 18 nautical miles. तो इंडिया का जो टेरिटोरियल लिमिट है सी लेवल तक वो है 12 नॉटिकल माइल्स तक। B is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, भारत जो है विश्व के टोटल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत कवर करता है? ए ऑप्शन 1.2 प्रतिशत, बी ऑप्शन 1.5 प्रतिशत, सी ऑप्शन 2.1 प्रतिशत, डी ऑप्शन 2.4 प्रतिशत। तो इसका सही आंसर है 2.4 प्रतिशत एरिया पूरे विश्व का भारत के अंतर्गत आता है। D is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, भारत का कुल क्षेत्रफल कितना है? ए ऑप्शन 2.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर, बी ऑप्शन 3.28 million square kilometre, C option 4.28 million square kilometre, D option 5.28 million square kilometre. तो इसका सही आंसर है बी ऑप्शन, करीबन 32 लाख स्क्वायर किलोमीटर यानी 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर भारत का क्षेत्रफल है। B is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या विश्व की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत था? ए ऑप्शन 16.5 प्रतिशत, बी ऑप्शन 17.5 प्रतिशत, सी ऑप्शन 18.5 प्रतिशत, डी ऑप्शन 19.5 प्रतिशत। सही आंसर है इसका 17.5 परसेंट टोटल विश्व की पॉपुलेशन इंडिया कवर करती है 2011 की जनगणना के अनुसार। B is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, वर्तमान समय में भारत में कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं? ए ऑप्शन 28 राज्य 9 यूटीज, बी ऑप्शन 29 राज्य 8 यूटीज, सी ऑप्शन 29 राज्य 9 यूटीज, डी ऑप्शन 28 राज्य 8 यूटीज। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, वर्तमान समय में भारत में 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। D is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, भारत जो है विश्व में कौन से हेमिस्फीयर में आता है? A option northern hemisphere, B option southern hemisphere, C option both, D option इनमें से कोई भी नहीं। तो इंडिया जो लोकेटेड है वो है आपका नॉर्दर्न हेमिस्फीयर यानी उत्तरी गोलार्ध में। A is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, भारत का लैटिट्यूडनल एक्सटेंट कितना है? ए ऑप्शन ए ऑप्शन आठ डिग्री चार डैश नॉर्थ से लेके thirty seven degree six dash north, तो ये करेक्ट आंसर है आपका, लैटिट्यूडनल एक्सटेंट है भारत का। A is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, भारत का लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट कितना है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 68 डिग्री 7 डैश ईस्ट से लेके 97 डिग्री 25 डैश ईस्ट तक है। B is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, कौन सा लॉन्गिट्यूड है जो भारत के इंडियन स्टैंडर्ड टाइम को पता करने में यूज किया जाता है? A option 82 degree 30 dash east, B option 82 degree 30 dash west, C option 82 degree 30 dash north, D option 82 degree 30 dash south. तो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम को पता करने के लिए जो लॉन्गिट्यूड उपयोग में लाया जाता है वो है 82 degree 30 dash east. A is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, भारत में सर्वप्रथम जो सूर्य उदय होता है वो किस राज्य में होता है? A option Sikkim, B option Mizoram, C option Manipur, D option Arunachal Pradesh. तो इसका सही आंसर है अरुणाचल प्रदेश में सर्वप्रथम सूर्य को उदय होता है भारत में। D is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, सदर्न पार्ट जो है भारत का वो किस जोन में लाई करता है? A option tropical zone, B option sub tropical zone, C option temperate zone, D option sub temperate zone. तो भारत का दक्षिणी हिस्सा जो है वो आता है ट्रॉपिकल जोन में। A is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, भारत का उत्तरी हिस्सा यानी नॉर्दर्न पार्ट जो है वो किस जोन में लाई करता है? A option tropical zone, B option sub tropical zone, C option temperate zone, D option sub temperate zone. तो इसका सही आंसर है नॉर्दर्न पार्ट जो है इंडिया का वो आता है सब ट्रॉपिकल जोन में। B is the correct answer. अगला प्रश्न है आपके पास, कौन सी इमेजिनरी लाइन है जो भारत को बराबर दो हिस्सों में बांटती है? A option equator, B option Tropic of Cancer, C option Tropic of Capricorn, D option इनमें से कोई भी नहीं। तो उस इमेजिनरी लाइन का नाम है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। ये भारत को लगभग दो हिस्सों में बराबर बांटती है। B is the correct answer. Last question है आपके पास, भारत के कितने राज्यों में से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास करती है? ए ऑप्शन सात राज्य, बी ऑप्शन आठ राज्य, डी ऑप्शन नौ राज्य, डी ऑप्शन ग्यारह राज्य। तो भारत के आठ राज्यों से क्रॉस करती है आपकी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, जिसे कर्क रेखा कहते हैं। B is the correct answer. तो इस तरह से लेक्चर नंबर वन में हमने इंडियन जियोग्राफी की बेसिक इंट्रोडक्शन देखी।
ये Fast Revision Series का फर्स्ट लेक्चर था। इसी के साथ हम लेक्चर वाइज सभी सब्जेक्ट्स को कवर करेंगे जो कि आपके upcoming HP Allied Services Exam के लिए इम्पॉर्टेंट है। वीडियो लेक्चर को लाइक करें, अपने वैल्यूएबल कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो लेक्चर को शेयर करें और आपके अपने YouTube channel theconcept a path for success को शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।